चलिए दोस्तों, अब आपको हम बताते हैं female reproductive system. इसे मादा प्रजनन तंत्र बोल सकते हैं, महिला प्रजनन तंत्र बोल सकते हैं या स्त्री प्रजनन तंत्र बोल सकते हैं, तीनों में से कोनो बोल सकते हैं। तो चलिए, ये जो क्या हुआ, ये हुआ गर्भाशय, ये है यूट्रस। यूट्रस के मतलब क्या होता है? यूट्रस में, यूट्रस का मतलब होता है गर्भाशय, ठीक, जहाँ मतलब बच्चा मतलब पलता है, यानी भ्रूण जहाँ मतलब यूट्रस में ही रहता है, ठीक, पेट में नहीं रहता है। पेट में कभी भी जैसे बोला जाता है कि पेट में बच्चा है, पेट में बच्चा नहीं रहता है। पेट में अगर बच्चा रहेगा तो पेट में क्या रहता है, पेट में हाइड्रोक्लोरिक एसिड रहता है, वो क्या है, भोजन को पचाता है। अगर पेट में अगर भ्रूण रहेगा, बच्चा रहेगा तो क्या रहेगा कि मतलब हाइड्रोक्लोरिक उसको मतलब गला के मतलब पचा उचा मतलब उसको ख़त्म कर देगा, पेट में रहेगा तो पेट में बच्चा नहीं रहता है, कभी जान लीजिए, ठीक, क्योंकि जब भी भ्रूण रहता है, जब भी बच्चा रहता है, किसमें रहता है, माँ के यूट्रस में रहता है, ठीक। तो ये क्या हुआ, ये हुआ फैलोपियन ट्यूब। जैसे मतलब फीमेल के जैसे मेल के क्या होता है वेस्को, यानी कि वेस्ट डिफरेंस क्या आता है, तो वेस्ट डिफरेंस की जगह पर फीमेल का क्या है, फैलोपियन ट्यूब। इसको एफ टी के मतलब है फैलोपियन ट्यूब। फैलोपियन ट्यूब का मतलब होता है अंडवाहिका नलिका बोलते हैं या अंडवाहिनी बोल सकते हैं, ठीक। और ये क्या हुआ, ये जो हुआ से ओवरी, ओवरी और ओवम में अंतर है। जैसे स्पर्म और टेस्टिस में अंतर होता है मेल में, तो क्या टेस्टिस क्या बनाता है, स्पर्म का बनाता है, तो टेस्टिस क्या है, टेस्टिस जो है से इस तरह के रहता है, ऐसे टेस्टिस है, तो इस तरह से ओवरी है, ये क्या है, ओवरी है, टेस्टिस के जगह पर ओवरी है और स्पर्म के जगह पर ओवम है, यानी कि अंडाणु है, ठीक। तो ये हो गया ओवरी हो गया ओवम, ये, ये जो है से हो गया अंडाणु हो गया। अब यहाँ से ऐसे ऐसे जो है अंडाणु जो है यहाँ ऐसे ऐसे मतलब अंडाणु जो है से क्या है बनेगा। कब बनेगा, जब जैसे मतलब बारह तेरह साल के मतलब जैसे मतलब एज का जब जैसे मतलब कोई महिला हो तो क्या होता है कि मतलब उसको मासिक धर्म आता है, यानी कि हफ्ता में मतलब एक से लेके सात दिन तक मतलब वो रहता है मासिक धर्म, यानी उसको मासिक धर्म बोलिए या एमसी बोलिए या पीरियड बोलिए, ठीक। और ये क्या होता है कि जब मासिक धर्म जब मतलब महीना में एक बार एक ओवम से होता है, दूसरे महीना में दूसरे ओवम से होता है। जैसे मतलब कि अब एक ओवम से इधर से हुआ तो एक महीना खत्म हो गया, तो एक महीना के बाद फिर अब इधर से चालू बनना, इधर से बनना चालू हो जाएगा, इधर से बनना चालू हो जाएगा, ये स्टॉप हो जाएगा और ये इधर से बनना, फिर तीसरे महीना में क्या होगा कि इधर स्टॉप हो जाएगा, फिर इधर से बनना चालू हो जाएगा। इस तरह से प्रोसेस होते रहता है। और इधर से जब मतलब स्पर्म जाएगा, जब इधर से अगर स्पर्म जाएगा योनि से वेजाइना से, तो क्या होगा कि अगर अगर इधर से बन रहा है तो इधर से अगर मतलब कि ओवम बन रहा है, अंडाणु बन रहा है, इधर से अगर स्पर्म जाएगा तो अंडाणु और शुक्राणु यानी स्पर्म और ओवम मिलेगा, और मिलेगा तो क्या होगा, इसको मतलब जाइगोट यानी निषेचन होगा। और निषेचन यानी कि फर्टिलाइजेशन होगा। आप फर्टिलाइजेशन होगा तो इसको मतलब क्या होगा, भ्रूण का एक निर्माण होगा, मतलब महीने दो महीने बाद, ठीक। अब मान गए हैं कि जैसे एक महीना में जैसे इस इस तरह से मतलब ओवम बन रहा है और इधर से इधर से नहीं बन रहा है, और इधर से स्पर्म जाएगा तो इधर भी जाएगा स्पर्म, ऊपर भी जाएगा, इधर भी जाएगा और इधर भी जाएगा, ऊपर और नीचे। ये जो स्पर्म जो है स्पर्म क्या जाएगा, स्पर्म इधर से ऊपर की ऊपर की ओर भी जाएगा, इधर की ओर भी जाएगा, इधर की ओर ओर जाएगा। तो ऊपर की जाएगा तो ऊपर तो मतलब ऊपर कुछ जाने का रास्ता ही नहीं है, ठीक। तो ऊपर है तो ये इतने दूर में रह जाएगा, इधर जाएगा तो इधर बंदे है, इधर बंदे है, इधर बंद नहीं है, इधर से ओवम बनते आ रहा है यानी अंडाणु बनते रहता है। इधर से स्पर्म मिल जाएगा, जब यहाँ मिल जाएगा तो मिलने के बाद क्या है, निषेचन यानी फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। अब अगर अब मान के कि दोनों तरह से ओवम बन रहा है, इधर से भी बन रहा है उधर से बन रहा है, तो क्या है कि स्पर्म जो है से इधर भी चला जाएगा और इधर भी चला जाएगा। इससे क्या होता है कि मतलब बच्चे के दो को जन्म हो जाएगा, मतलब ओवरी में दो होता है, जैसे टेस्टिस दो होता है तो ओवरी भी दो होता है, तो इसे दो बच्चे का जन्म हो जाएगा, एक एक इस ओवरी में बच्चे का जन्म हो जाएगा, एक इस बच्चे का जन्म ओवरी में हो जाएगा। इसीलिए क्या होता है कि जब भी मतलब मासिक धर्म एमसी आता है तो क्या होता है कि जो मतलब एक ओवरी महीना में एक ओवरी, जैसे मतलब एक ओवरी एमसी हुआ एक से सात दिन, तो क्या होता है फिर दूसर का दिन दूसर का ओवरी मान के फिलिपिन मतलब चालू हो जाता है। इसीलिए क्योंकि अगर मतलब सेक्स करते समय यानी कि संपर्क बनाते समय क्या होगा कि जब अगर स्पर्म दोनों तरफ चला जाएगा तो फिर समझिए कि बहुत दिक्कत हो जाएगा। इसीलिए क्या होता है कि एक तरफ से बंद है, एक तरफ बंद हो जाएगा फिर एक तरफ से बनेगा, ठीक। और ये जो है ये पतला पतला क्या होता है, मतलब योनि की यानी वेजाइना के दीवार में या वेजाइना में एक पतली सी झिल्ली होता है, उस झिल्ली को क्या बोलते हैं, हाइमन बोलते हैं। और वही हाइमन जो है से टूट जाने से और ये क्या होता है कि जैसे मतलब सेक्सुअल या सेक्स करने पर क्या होता है कि मतलब ब्लीडिंग होता है। ब्लीडिंग का होता है उसी मतलब हाइमन जो एकदम बहुत पतला एकदम लचीला होता है, वो हाइमन क्या है वो टूट जाता है, इसी की वजह से क्या होता है ब्लीडिंग होता है। और हाइमन एकदम इतना लचीला होता है कि मतलब कोई मतलब फीमेल मतलब कोई साइकिल भी चला रहा है यानी कि कोई काम ज़्यादा कर रहा है, माने कि मतलब बहुत एक्सरसाइज हो रहा है, दौड़ हो रहा है, मतलब कुछ चीज़ में मतलब हाइमन टूट भी सकता है। ऐसा नहीं है कि हमारे मतलब बरकरार रहेगा, हाइमन बीच में भी टूट सकता है क्योंकि इतना ही पतली और लचीली होती है, ठीक। और एक तो ये तो पूरा हो गया वेजाइना, ठीक। अब फैलोपियन ट्यूब जो है फैलोपियन जैसे हम पुरुष के नसबंदी को क्या बोलते हैं, वैस्कोटोमी, उसको वैस को मतलब काट दिया जाता है, नस को काट देता है उसको वैस्कोटोमी।
अब फीमेल के यानी कि फीमेल के नसबंदी, नसबंदी नहीं बोलते हैं, कभी भी लिखा है कि महिलाओं के नलबंदी को क्या कहा जाता है, नसबंदी को नहीं, क्योंकि इसको नस नहीं है, नल है यानी कि नली है, ये नस नहीं है। और कभी पूछा जाएगा कि पुरुष के नसबंदी को क्या कहते हैं, महिलाओं के नलबंदी को क्या कहते हैं। नलबंदी या नसबंदी में बहुत अंतर है। नलबंदी होता है कि नलबंदी को उसको बोलते हैं फिलिपियन ट्यूब, फिलिपियन ट्यूब को ही काट दिया जाता है दोनों तरफ से। अगर दोनों तरफ से अगर इसे काट दिया जाएगा, बंद कर दिया जाएगा, इधर से स्पर्म जाएगा, स्पर्म जाएगा तो क्या होगा, लाइसोसोम खा के खत्म कर देगा, और लाइसोसोम इधर ही मतलब स्पर्म मर जाएगा, क्योंकि उसका स्पर्म का जीवन का बीस मिनट या दो चार दिन रहता है, उसके बाद तो फिर ये मर जाएगा, स्पर्म न इधर जाएगा और न इधर जाएगा। इसको क्या कहेगा, वेस्कोट फिलि मतलब ट्यूबिकोटोमी, मतलब ट्यूबिकोटोमी यानी कि ट्यूब, इसको बोलते हैं ट्यूब, जैसे फेलोपियन ट्यूब, तो ट्यूब को काट दिया जाता है, मतलब बांध दिया जाता है, उसको क्या बोलते हैं, ट्यूबिकोटोमी। ट्यूबिकोटोमी फिर फेलोपियन ट्यूब को मतलब काट दिया जाता है, उसको बोलते हैं ट्यूबिकोटोमी। और ये तो हो गया। अब जो है से ओवरी हो गया। अब इसमें मेन है से फैलोपियन ट्यूब, जैसे एफटी बोला जाता है, अंडवाहिका नलिका बोल सकते हैं या डिंबवाहिनी नलिका बोल सकते हैं, ठीक। ओवम, ओवम माने अंडाणु होता है, ओवरी माने अंडाशय होता है। जिस तरह से ओवम, जिस तरह से स्पर्म माने शुक्राणु होता है, इस तरह से ओवम मतलब अंडाणु होता है। और मेल में जिस तरह से टेस्टिस होता है, उस तरह से फीमेल में ओवरी के ओवरी मतलब ओवरी होता है, यानी अंडाशय होता है। और जिस तरह से मेल में टेस्टिस के वृषण बोलते हैं, उस तरह से ओवरी को अंडाशय फीमेल में बोलते हैं। वेजाइना हो गया, यानी वेजाइना माने योनि, और वो हो गया हो जाता है मतलब कि क्या हो जाता है, पेनिस, पेनिस मतलब सीसन, ठीक। यूट्रस मतलब गर्भाशय होता है, और इसमें प्रोस्टे प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन हार्मोन पाया जाता है। उसमें क्या पाया जाता था, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन, और कौन सा ग्लैंड पाया जाता है, प्रोस्टेट ग्लैंड पाया जाता है। इसमें क्या पाया जाता है कि प्रोस्टेरोन, प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन हार्मोन होते हैं, ठीक। अब चलते हैं थोड़ा यहाँ पे ओवरी की संख्या दो, जिस तरह से पुरुष के टेस्टिस की संख्या दो, तो महिला को ओवरी की संख्या दो। ओवरी क्या बनाता है, ओवम को बनाता है। मेल में टेस्टिस क्या बनाता है, वो स्पर्म को बनाता था। इस जिस तरह से ओवरी क्या है, ओवम को बनाता है, यानी कि अंडाशय जो है अंडाणु को बनाएगा। ओवम के पास माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता है। जिस तरह से जिस तरह से जैसे ये जो है से माइ क्या है, स्पर्म है, इस तरह से माइटोकॉन्ड्रिया होता है। माइटोकॉन्ड्रिया रहेगा तब ऐसे इसे से टेल ऐसे पूछे मतलब चलेगा, ढकलेगा, ऊपर जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया रहेगा तो माइटोकॉन्ड्रिया इसके नहीं होता है। माइटो इसका ओवम का जो होता है, ओवम का साइज ऐसे रहता है, इस तरह से ओवम का साइज रहता है, और स्पर्म के ऐसे रहता है।
स्पर्म का मतलब जैसे इस तरह से रहता है, ओवम का रहता है, तो ये क्या होता है स्पर्म जो है माइटोकॉन्ड्रिया से उसको टेल लगा तो ऊपर जाएगा। ओवम है तो ओवम का मतलब ओवम में कोई माइटोकॉन्ड्रिया नहीं, तो यही जो स्पर्म है इसके अंदर प्रवेश करता है। और प्रवेश करने के लिए बहुत तकलीफ और कठिनाई सामना करना पड़ता है, तब जाके स्पर्म एक वो ओवरी में एक स्पर्म जाके प्रवेश करता है, तब जाके बच्चे का जन्म लेता है, ठीक। और स्टेरिलाइजेशन, स्टेरिलाइजेशन मतलब क्या होता है, जैसे मतलब ए, मतलब नसबंदी, इसको नसबंदी बोलते हैं। तो फीमेल के नसबंदी को क्या कहते हैं, ट्यूबेक्टोमी, ठीक। ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। अब निषेचन की क्रिया यानी कि निषेचन की प्रक्रिया, निषेचन की क्रिया को क्या कहता है, fallopiotomy. Ovary and uterus sterilisation hysterotomy, यानी कि ओवरी और गर्भाशय दोनों के मतलब यूट्रस है गर्भाशय मतलब गर्भाशय ओवरी दोनों एक साथ अगर मतलब काट दिया जाता है यानी ऑपरेशन कर दिया जाता है तो उसको क्या बोला जाता है, हिस्टेरोटोमी बोला जाता है। और यही हिस्टेरोटोमी क्या है कि कभी कभी महिलाओं में मतलब एक बीमारी हो जाता है उसे बोलते हैं हिस्टीरिया बोला जाता है, हिस्टीरिया डिजीज बोला जाता है, ठीक। और जब हिस्टीरिया डिजीज अगर हो जाएगा तो उस व्यक्ति को और उस पूरे महिलाओं के का मतलब मतलब सेक्स का जो मतलब पावर जो है स्ट्रक्चर मतलब अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होने लगेगा, उस रोग हो जाता है तो, क्योंकि ओवरी और यूट्रस को मतलब काट दिया गया है और क्यों अब ओवम केवल बचा हुआ है। ओवम में ना जैसे मतलब टेस्टिस का जैसे स्पर्म बनता है, टेस्टिस में स्पर्म बनता है तो अगर ओवरी काट दिया कि ओवम रहता है तो ओवम होता है तो वही कभी कभी क्या होता है कि हिस्टीरिया डिजीज हो जाता है, यानी हिस्टीरिया रोग हो जाता है। तेरह से चौदह ईयर्स के फीमेल में ओवम बनना चालू हो जाता है। जिस तरह से तेरह से चौदह साल के बीच में मेल हो या फीमेल हो, जैसे मेल में स्पर्म बनेगा तो फीमेल में ओवम बनेगा यानी अंडाणु बनेगा। वेजाइना मेम्ब्रेन यानी वेजाइना के मेम्ब्रेन को क्या बोलते हैं, हाइमन बोलते हैं। वेजाइना का पीएच मान कितना है, सेवन पॉइंट फोर होता है, ठीक। फिलिपियन ट्यूब की लंबाई कितना होता है, दस से बारह सेंटीमीटर। यूट्रस यानी कि गर्भाशय के भीतरी, गर्भाशय के भीतरी, गर्भाशय के भीतरी के झिल्ली वाला कहते हैं। इस झिल्ली जो है गर्भाशय यूट्रस इस झिल्ली जो है यहाँ पे रहता है, जो बच्चा रहता है उस झिल्ली का नाम क्या है, आ, तो उसको बोलते हैं इंडोमेट्रियम। इसको बोलते हैं अंतर्ग्र अंतर्गर्भाशय, अंतर्गर्भाशय बोला जाता है या इंट्रो इंडोमेट्रियम, ठीक। Mammary, mammary gland, mammary gland के मतलब होता है स्तन ग्रंथि, यानी कि महिलाओं के स्तन में वो ग्रंथि पाया जाता है, उस ग्रंथि का स्राव होता है। और जब स्तनपान मतलब किसी महिला जब बच्चे को किया जाता है तो वो ग्रंथि का है वह एक तरह से एक हार्मोन निकालता है। वो हार्मोन जब निकालेगा तो मतलब दूध का आता है स्राव होता है। स्तनपान का मतलब होता है, स्तन का मतलब स्तन जो होता है स्तन, और धारी, धारी का मतलब दूध मतलब निकलने वाला, उसको बोलते हैं स्तनपान, मतलब पाने के लिए, मतलब बच्चे को मतलब जो माँ दूध पिलाती है उस प्रोसेस को बोलते हैं स्तनपान बोलते हैं, ठीक।
यूट्रस के बाहरी झिल्ली को क्या बोलते हैं? जैसे यूट्रस इस, इसको तो अंदर हो गया, और यूट्रस या गर्भाशय तो इसका जो अंदर का पूरा है वो स्ट्रक्चर उसको क्या बोलते हैं? झिल्ली को, उस मेम्ब्रेन को बोलते हैं कोरियन बोलते हैं, ठीक। ओवम बनने की प्रक्रिया को क्या बोलते हैं? जैसे मतलब स्पर्म बनने की प्रक्रिया मेल में बताया था कि स्पर्म बनने की प्रक्रिया को कहते हैं स्पेर्मेटोजेनेसिस या स्पेर्मेटोजेनेसिस, ठीक। और ओवम यानी अंडाणु बनने की प्रक्रिया को कहते हैं ओजिनोसिस, ओजिनेसिस, ठीक। वेजाइना की दीवार में ग्रंथि कौन सा पाया जाता है? जैसे वेजाइना है, यहाँ पे वेजाइना है, इसमें ग्रंथि यानी कि कौन सा ग्रंथि अगर पूछ दिया जाएगा कि महिलाओं में वेजाइना के या वेजाइना में कौन सी ग्रंथि पाई जाती है, तो वल्वोरिथ्रल ग्रंथि, वल्वोरिथ्रल ग्रंथि। फिलिपियन ट्यूब की संख्या दो होता है। जिस तरह से ओवरी की संख्या दो होता है तो इस तरह से फिलिपियन ट्यूब का भी दो होता है। क्यों, कैसे कि मतलब यहाँ से एक ये हुआ और यहाँ से एक ही हो गया। जिस तरह से टेस्टिस का भी होता है वेस्ट डिफेंस, वेस्ट डिफेंस दोनों तरह से नस में निकला हुआ रहता है और फिर जाके जाके एक तरह एक यहाँ जाए यूरेथ्रा के जगह वहाँ पे एक मूल आ मतलब ये मिलन हो जाता है। जिस तरह से जो है ऐसे ये, ये, ये जो टेस्टिस है तो यहाँ से क्या है ऐसे मतलब आता है, तो दो टेस्टिस जो है ऐसे एक वेस्ट डिफरेंस ही हो गया और वेस्ट डिफरेंस ही हो गया, एक ई नस हो गया, ई नस हो गया, एगो ई टेस्टिस हो गया, एगो ई टेस्टिस हो गया, तो ये दो नस हो गया, दो टेस्टिस हो गया। उसी प्रकार दो ओवरी हो गया, दो मतलब क्या हो गया फिलिपियन ट्यूब हो गया, ठीक। वेजाइना की लंबाई कितनी होती है? सात से दस सेंटीमीटर होता है। स्पर्म प्लस ओवम बनने की प्रक्रिया या स्पर्म प्लस ओवम बनता है यानी जाइगोट माने निषेचन होता है तो क्या होता है? फर्टिलाइजेशन होता है, यानी निषेचन होता है जब एक दूसरे को मिलता है तो यानी स्पर्म और ओवम मिलेगा तो, ठीक। और, और एक ही चीज़ बताते हैं, जैसे ये जो है एक माह, एक माह में अगर, अगर किसी स्त्री के अगर पेट में अगर पला हुआ अगर शिशु, उसको भ्रूण बोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं? भ्रूण। और जब निकलेगा जिस तरह से जैसे मिलेगा तो उसको बोलते हैं शिशु, मतलब बहुत छोटा एकदम है निकला हुआ, उसको बोलते हैं शिशु, उसको बच्चा नहीं बोलेंगे। अब जब जैसे ही मतलब जैसे दो महीना तीन महीना चार महीना ऐसे हो गया तो समझ वो बच्चा हो गया, वो बच्चा हो गया, ठीक। तो शिशु और भ्रूण और बच्चा में अंतर है, और जवान और बूढ़ा में अंतर है, ठीक। अब समझ गए। तो भ्रूण जो है से एक माह में, एक माह के पेट में अगर भ्रूण रहता है तो एक माह में सबसे पहले क्या बनता है? सिर बनता है। और सिर बनता है उसके बाद फिर सबसे पहले फिर सिर बनने के बाद पहले हृदय बनता है, हार्ट बनता है, ठीक। हार्ट बनेगा, हार्ट बनने के उसके बाद फिर दो महीना, दो महीना में उसके बाद पाँव हाथ निकलना चालू हो जाता है, बनना चालू हो जाता है धीरे धीरे। फिर तीसरे महीना में योनि या लिंग बनता है, यानी कि तीसरे महीना में ईश्वर ने अब डिसाइड करेंगे कि मतलब वो लड़का बनेगा कि लड़की बनेगी। तो वो तीसरे महीना में लिंग यानी योनि की मतलब स्ट्रक्चर बनता है कि मतलब लड़का है या लड़की है। तो इसीलिए क्या होता है कि पहले के ज़माना में जैसे अल्ट्रासाउंड या लिंग परीक्षण किया जाता है तो मतलब पता चल जाता था कि मतलब तीसरे महीना में कि ये लड़का है कि लड़की है। तो अब तो मतलब सरकार जो है गवर्नमेंट अभी इसको बंद कर दिया है लिंग परीक्षण के लिए, तो अब तो नहीं होता है। चार माह में बच्चे पुष्ट स्वस्थ, माने कि चार महीना होगा तो जैसे बच्चा का होगा भ्रूण क्या होगा, स्वस्थ होगा और पुष्टि होगा, हेल्दी होगा। और फिर पाँचवें महीना में भूख लगने लगता है। अब पाँचवें महीना में भूख प्यास लगने लगता है, तो इसलिए पाँचवें महीना में हम देखिएगा जिस तरह से मतलब माँ के पेट में कभी लेने कभी हेने कभी होने मतलब बच्चा होते रहता है, लाती मारेगा इधर उधर, क्योंकि उसको भूख लगता है। तो फिर क्या होता है कि जब माँ खाती है तो वो नाभि है, नाभि है, नाभि से निकला हुआ था, जो ये नाभि है ये क्या है, मेला हमारे ईश्वर जो है से न पेट में थे फिर भी खाना खाते थे, कि मुंह साथ नहीं खाते थे तो, तो नाभि साथ मतलब नाभि जो है उसके सहारे भोजन जाता था भ्रूण के, यानी बच्चे में नाभि के साथ, नाभि के द्वारा भोजन जाता था। तो नाभि के द्वारा भोजन पाँचवें महीना में धीरे धीरे जो माँ खाती है वो जाएगा, ठीक। तो आप समझ लिए। और इसीलिए बोला जाता है जैसे जिस तरह से महिलाओं का प्रेगनेंट मैं प्रेग्नेंट महिलाओं को बोला जाता है कि मतलब काजू, किशमिश, बादाम, पिस्ता और केसर ये सब खाइए। क्यों खाइए? क्योंकि मतलब इससे क्या होता है कि बच्चा हेल्दी होगा, पुष्टि होगा, दिमाग का तेज होगा। क्यों होगा? क्योंकि उसको पेटे में उसको वो चीज़ मिल जा रहा है, तो अगर आएगा तो और हेल्दी पुष्टि होगा, दिमाग के तेज होगा। तो इसीलिए क्या होता है कि प्रेग्नेंट जो महिलाएं हैं ये सब मतलब खाती है कि मतलब बच्चे जो है तंदुरुस्त रहे, पुष्टि रहे और दिमाग के तेज रहे, ठीक। और तो चलिए अब इसका जो है स्क्रीनशॉट ले लीजिए और बाकी के हम और अच्छे से हम एक्सप्लेन करेंगे। सब चीज़ अभी बहुत अभी बाकी है इसमें, मेल में भी और फीमेल में भी बहुत कुछ बाकी है। सेक्स हार्मोन, सेक्स और सेरोगेट मदर क्या है, फैलोपियन ट्यूब क्या है, और जिस तरह से टेस्ट ट्यूब बेबी क्या है, ये सब हम सब बताएंगे। और बाकी के इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए।